भारतिय जंता पार्टी द्वारा दिल्ली की अनाधी करत कॉलोनिय को पक्का किये जाने पर चला जा रहा है जागरु कभियान आईए कुछ लोगों से बात करते हैं जो कि बाजपा के पदाधी कारी है यहीं के रहने वाले हैं और साबात मंडल एक्सेक्शन को ही जो कच्छी क करने का कितना फायदा मिलेगा क्या फायदा मेरा नाम गुल्षन नरोडा जी मैं मंडल लोग दक्शु वाट शोविश से बिल्कुल जी मोधी जी का बहुत बहुत धन्यवाद पहले तो आज तक इतने सालों से कच्छी कलोनियों के लोगो बेफू बना रहते हैं लोग हमाद के सबके मूपे एक्दम जो लोग करते थे थी इसमाचा मार दिया लोगों वह देखते कि हम सब एक परिवार के लोगे लोगं पर आज के भास चब्स ही वह बंद हो जाए हुत्य वीके शर्मा मंडा रद्यव कच्ची कलोनियों को पास किये जाने पर इन कलोनियों को कितने लोगों को फायदा है उस टाइम पर करीब 40 लोग इससे लावानुवित हो रहे थे लेकिन 40 लाख लोग लेकिन अब के आज एजान टुड़े इसका डारेक्ट वे में कि आने वाले चुनावों में बीजेपी के लिए मास्टर स्टॉर क्रासा बीट होगा ऐसा कुछ नहीं कह जा सकता लेकिन हम कोई राजणीति इस काम के लिए नहीं कर रहे हैं कि हमें चुनावों में फायदा हो या इसका नुक्सान हो हमारी तो सिर्फ क्या है मोदी जी का सिर्फ एक ही नारा है सबका सास, सबका विश्वास और इस नारे को लेके हम जो आज तक मोदी जी चलते आए हैं उन्होंने बिना किसी उस चीज को देखे हुए हमारे किसी भी केंद्रिये या हमारे प्रदेश या हमारे जिले के किसी भी पदादीकारी को ये पता नहीं था कि 1700 कलानियों को और्थराइज करने का तोफ़ा मोदी जी देने जा रहे हैं ये उन्होंने अचानक ही पुरानी समस्याओं को देखते हुए अचानक ये कदम उठाया यदि राजनीती करनी होती तो पहले लोगों को बताया जाता कि हम इन कलानियों को पक्की करने जा रहे हैं लेकिन उन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया कोई हम लोगों ने माहौल नहीं बनाया और मोदी जी ने जो जैसा कहा वैसा करके दिखाया सबका सास, सबका विश्वास कालोनी के भाईयों को, बेहनों को, सब को दिया है, अब ये जो रोज, डेमोलेशन का मामला था, कभी और किसी डिपार्टमेंट का था, अब ये पर्मनेंट ही खतम हो जाएगा, और जब रजिस्ट्री हो जाएगी, तो उसका सब कुछ खतम हो जाएगा, और मानने परदान मं हम सब धन्यवाद करना चाहते हैं, काफी गरीब लोगों को इससे फायदा पहुंचाएगा, क्योंकि पहले जनरल पावर टोनी होती थी, जनरल पावर टोनी पर ने बैंक लोन देता था, ना कोई वास्था लोन देती थी, जब हमारे पास सब के रजिस्ट्री होगी, तो हम रजिस्ट्री अपनी कहीं भी बैंक में भी, वैसे भी जैसे हमें किसी गरी, हमारी किसी बिट्या की साधी है, या कि कोई हमारा बेटा कोई अच्छा इंटेलिजेंट पढ़ने में है, और पैसे नहीं है, तो उसके हमें लोन मिल सकता है, और वो बच्चा आगे क्या हो हलो पाएंगे, क्या नम हर्शियरोडा है, और बहुत फाइदा होगा सर इसी सका, क्यूंकि देखिए ना हर इंसान चाहता है कि अपना एक घर हो, और मोधी जी ने जो किया है, वो बहुत ही अच्छा किया है, बहुत कम टाइम में मोधी जी ने बहुत कुछ ऐसा कर है, बहुत ही जादा, आज हम कहीं बाहर जाते हैं, तो हमें मतलब इंडियन लोगों को पहले किस तरह से बिहेव किया जाता था और आज इंडिया के अगर कोई भी लोग जाते है, तो आप देखिए विदेश में उनका कितना अच्छा सतकार होता है, उन्हें एक रिस्पेक नावाशा आपका, दोक्टर सुलेकां, जी क्या लगता है, बहुत दिनों से इंतियार थे दिल्ली वासियों के और खासकत दिली गरीब जनता के लिए, चुकि कच्छी का लोगों में गरीब जनता ही रहती है, कच्छी काल्वन में करोडपती कोई रहते नहीं है, तो इस द प्रशान नहीं करेगा कोई डिली की 50-60 लाग गरीब यंता के लिए बहुत बड़ा तोफा है बहुत बड़ी चीज है मोदी जी का तहीं से सारी जनता को धन्यबाद देते हैं लोग और मोदी जी हम ऐसा बने रहे हैं पधामति हमारे हम यही उसकामना है कुछ और लोगों से बिल्कुल मिलेगा क्यों है और सबसे बड़ी बात है कि पहले जो काच्छी कोलोनिया थी उनकी रिष्टी नहीं होती थी और सब के ऊपर खत्रा मंद रहताया ताए कि हमारा घर तूटना जाए गल कोई डिपार्टमेंट आगे हमारे गर ना गिरा जाए लेकिन मोधी जी के साथ यह ज्यादा फंड नी लग पाता था किसी विधायक का किसी निगम बाशारद का कियो जब तक सर्कार हो कोई भी सरकार माशडीजिदु सबस्क्राइմ पता वन Alpha क्षिए का महतéra ह पाएगा कि बाजपा को कच्छी कलोने के पक्के होने का लाब मिलेगा और भी जब सत्र सुरू होगा कल से तो उसके बाद ही देखा जाएगा कि रजिस्ट्री की होने की कारेश हली कब सुरू होती है मैं कुल्दीब कुमार डबलनी उस दिल्गी